Hello students, welcome to Navankur Digi Lessons from the house of Navankur. मैं भूपेश माथुर आज आपके लिए कक्षा छः के विषय कंप्यूटर का पहला अध्याय लेकर आया हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। अध्याय एक, कंप्यूटर के मूलभूत सिद्धांत, फंडामेंटल कंसेप्ट ऑफ कंप्यूटर। मुख्य बिंदु हैं कंप्यूटर का परिचय, कंप्यूटर की विशेषताएँ, कंप्यूटर की परिभाषा, कंप्यूटर के प्रकार और कंप्यूटर के उपयोग। चलिए पाठ स्टार्ट करते हैं। मनुष्य सभी जीवित प्राणियों में से सबसे बुद्धिमान प्राणी है। वह अक्सर अपने जीवन को आरामदायक बनाने के प्रयास में लगा रहता है। उसके आश्चर्यजनक विचारों ने कई आविष्कारों को रुचिकर रूप में बदल दिया है। मनुष्य को प्रत्येक समय गणना करने की आवश्यकता होती है। प्राचीन समय में मानव अपनी उंगलियों एवं अपने शरीर पर खरोंचों के निशान बनाकर गिनता था। गणना की इस समस्या को हल करने के लिए उसने एक ऐसी मशीन का आविष्कार किया जिसकी सहायता से जोड़ने व घटाने की क्रियाएँ अति शीघ्रता से की जाने लगी। शीघ्र ही यह मशीन एक रोचक मशीन के रूप में विकसित हुई। इस मशीन को कंप्यूटर कहा जाता है। कंप्यूटर कंप्यूटर एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो स्वतः शीघ्र एवं शुद्धता से कार्य करती है। यह दिए गए निर्देशों पर कार्य करती है। इसमें एक मेमोरी होती है जो सूचनाओं को संग्रहित एवं उन्हें याद रखने का कार्य करती है। यह गणितीय गणनाओं जैसे जोड़ना, घटाना, गुणा करना, भाग करना इत्यादि के साथ साथ अन्य तार्किक गणनाएँ भी कर सकती है। कंप्यूटर की विशेषताएँ। एक आश्चर्यजनक मशीन एवं प्राथमिक मशीन होने के साथ साथ हमें कंप्यूटर की विशेषताओं को जानना आवश्यक होता है, जो सूचनाओं को तीव्रता एवं शुद्धता से विश्लेषित करता है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंप्यूटर। पहला है स्पीड, गति। कंप्यूटर एक तीव्र मशीन है। यह उन जटिल गणनाओं को कुछ सेकंडों में हल कर देती है जिन्हें हल करने में मनुष्यों को वर्षों लग जाते हैं। यह एक मिनट में लाखों निर्देशों को विश्लेषित कर सकती है। विभिन्न कंप्यूटर की गति को M I P S million प्रति सेकंड में नापा जाता है। माइक्रो प्रोसेसर की गति इसी इकाई से मापी जाती है। अगला है शुद्धता, एक्यूरेसी। शुद्धता कंप्यूटर की मुख्य विशेषता है। यह कंप्यूटर आंकड़ों को शुद्धता से विश्लेषित करता है। कंप्यूटर कोई गलती नहीं करता। यदि कंप्यूटर को दिया गया निर्देश ही सही है तो कंप्यूटर गलती नहीं करेगा। गलत इनपुट की अवस्था में कंप्यूटर गलत परिणाम प्रदान कर सकता है। नेक्स्ट है स्टोरेज, संग्रहण। कंप्यूटर की सबसे विशेष विशेषता इसकी संग्रहण क्षमता है। इसकी आंकड़ों एवं निर्देशों को संग्रहित करके रखने की क्षमता, इससे कागज़ की काफ़ी बचत होती है। आधुनिक कंप्यूटरों में संग्रहण की क्षमता काफ़ी अधिक होती है। वर्तमान में उपलब्ध संग्रहण उपकरणों में से डाटा को शीघ्रता से विश्लेषित करने के लिए मेमोरी में स्थानांतरित किया जा सकता है और फिर उसे आगे प्रयोग करने के लिए वापस संग्रहण उपकरणों में संग्रहित किया जा सकता है। परिवर्तनशीलता, वर्सटैलिटी। एक कंप्यूटर विभिन्न कार्य कर सकता है। एक ओर तो यह किसी परीक्षा के परिणाम तैयार करता है और दूसरी ओर यह योग जैसी गणनाएँ करता है। इसके अतिरिक्त नए नए गाने भी सुनाता है। संक्षेप में कंप्यूटर किसी भी कार्य को करने में सक्षम होता है। नेक्स्ट है स्थायित्व, कंसिस्टेंसी। कंप्यूटर कभी थकता नहीं है। यह प्रत्येक घंटे लगातार सही परिणाम देता है। स्वचालन, ऑटोमेशन। कंप्यूटर पूर्ण रूप से स्वचालित होता है। आपको इसमें अपने हाथों से कार्य करने की आवश्यकता नहीं होती। एक बार प्रोग्राम कंप्यूटर की मेमोरी में आने के बाद निर्देश स्वतंत्र रूप से एक के बाद एक कंट्रोल यूनिट में स्थानांतरित होते रहते हैं। अगला है संचारण, कम्युनिकेशन। कंप्यूटर आज एक दूसरे से वार्तालाप एवं सूचनाओं के आदान प्रदान कर सकते हैं। यह संचार उपकरणों जैसे मॉडम, टेलीफोन लाइन, उपग्रह इत्यादि के द्वारा संभव हो पाया है, जो एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। कंप्यूटर के इस संयोजन को नेटवर्किंग कहते हैं। आज इंटरनेट सूचनाओं और आंकड़ों को एकत्रित करने के लिए लाखों कंप्यूटर जुड़े रहते हैं। कंप्यूटर की सीमाएँ, लिमिटेशंस ऑफ कंप्यूटर। कंप्यूटर एक मानव निर्मित मशीन है। कंप्यूटर में स्वयं का अपना मस्तिष्क या दिमाग नहीं होता। किसी भी समस्या का हल यह दिए गए निर्देशों के आधार पर ही करता है। यह एक आज्ञाकारी मशीन है जो आदेशों को ग्रहण करता है, उन्हें समझता है, चाहे वह सही हो या गलत। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कंप्यूटर में स्वयं का कोई दिमाग या कोई भाव नहीं होता। अब बात करते हैं कंप्यूटर की पीढ़ियों के बारे में, जनरेशन्स ऑफ कंप्यूटर।
कंप्यूटर में प्रयोग की गई तकनीक उनके आकार एवं कार्य की क्षमता के आधार पर कंप्यूटर को पाँच पीढ़ियों में वर्गीकृत किया गया है। पहला है प्रथम पीढ़ी के computer, first generations of computer. प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर सन 1940 से 1955 तक प्रयोग किए गए थे। इस पीढ़ी के कंप्यूटरों की निम्नलिखित विशेषताएँ थीं। ये वजन में भारी तथा आकार में बड़े थे। यह अत्यधिक ऊष्मा को उत्सर्जित करते थे। इसमें वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था। यह कंप्यूटर बहुत महँगे थे। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों के उदाहरण हैं E D S A C और E D V A C. Second generation है द्वितीय पीढ़ी, सेकंड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर। सन 1955 के बाद के कंप्यूटर दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर कहलाते हैं। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर के गुण निम्नलिखित हैं या लक्षण। ये पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों से कुछ हद तक छोटे थे। इसमें इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के स्थान पर ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया। ये कंप्यूटर भी अधिक ऊष्मा उत्सर्जित करते थे। प्रथम पीढ़ी और द्वितीय पीढ़ी दोनों के कंप्यूटरों को वातानुकूल की आवश्यकता थी, यानी उनको ऑपरेट करने के लिए एयर कंडीशनर लगाना पड़ता था। सेकंड जनरेशन के कंप्यूटरों के उदाहरण हैं I B M one four zero one, I B M seven hundred. Third generation, तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटर। इस पीढ़ी के कंप्यूटर सन 1960 के बाद प्रयोग किए गए थे। तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में निम्नलिखित लक्षण थे। यह दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों से छोटे और कुछ सस्ते थे। ये दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों से तीव्र और शुद्ध परिणाम देते थे। इसमें IC chip, integrated circuit chip का प्रयोग किया गया। इस पीढ़ी के कंप्यूटरों के उदाहरण हैं I B M three sixty, I C L nineteen hundred. चौथी पीढ़ी के computer, fourth generation of computer. सन 1970 के बाद के कंप्यूटर चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर कहलाते हैं। चौथी पीढ़ी के कंप्यूटरों में निम्नलिखित लक्षण थे। ये आकार में छोटे थे, ये सस्ते एवं तीव्र थे, ये उपयोग में आसान है, इनमें माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग किया गया एवं V L S I C technique का यूज़ किया गया, जिसका फुल फॉर्म है very large scale integrated circuit. Fourth generation के कंप्यूटर के उदाहरण हैं I B M forty three hundred, I C L twenty nine hundred.
पांचवी पीढ़ी के computer, fifth generation of computer. पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर में निम्नलिखित लक्षण होते हैं। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित होते हैं। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर उन्नीस सौ पचासी के बाद के सभी कंप्यूटरों को पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों में रखा गया है और आने वाले जो भी कंप्यूटर भविष्य में आएँगे वो सभी पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों में अभी तक माने जाते हैं। इसके आगे सिक्स्थ जनरेशन के बारे में अभी कहीं पे भी नहीं कहा गया है। पांचवी पीढ़ी के computer artificial intelligence AI technology पर आधारित होते हैं, जो इन्हें मानव की तरह सोचने के योग्य बनाता है। इन कंप्यूटरों की बुद्धिमत्ता ही इन्हें मनुष्य की भांति सोचने और निर्णय लेने में सक्षम बनाती है। ये रोबोटिक्स, डिजाइनिंग और सैन्य क्षेत्रों में प्रयोग किए जाते हैं। अगला है टाइप ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर के प्रकार। कंप्यूटर को तीन वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। पहला है एनालॉग कंप्यूटर, दूसरा है डिजिटल कंप्यूटर, तीसरा है हाइब्रिड कंप्यूटर। पहला है एनालॉग कंप्यूटर। एनालॉग कंप्यूटर में डाटा को पहले एनालॉग संकेतों में परिवर्तित किया जाता है। एनालॉग संकेतों में कोई निश्चित मान नहीं होते, वे लगातार परिवर्तित हो सकते हैं एवं इनका मान कुछ भी हो सकता है। इनका प्रयोग अधिकतर आंकड़ों को एकत्रित करने, तापमान पर नज़र रखने, किसी वस्तु की लंबाई मापने आदि में किया जाता है। एनालॉग कंप्यूटर की क्षमता एवं विश्वसनीयता उसके द्वारा दिए गए आंकड़ों एवं मापे गए मान की शुद्धता पर निर्भर करती है। दूसरा है डिजिटल कंप्यूटर। डिजिटल कंप्यूटर का प्रयोग सर्वाधिक किया जाता है। इसके द्वारा आंकड़ों को विश्लेषित करने में डिजिटल टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है, जो सर्वोत्तम टेक्नोलॉजी है। इस प्रकार के कंप्यूटरों में आंकड़ों को पहले डिजिटल संकेतों में परिवर्तित किया जाता है, फिर उसे विश्लेषित या संग्रहित किया जा सकता है। इसमें दो ही निश्चित मान होते हैं, ज़ीरो एवं वन। ज़ीरो को पल्स और वन को नो पल्स कहा जाता है। ये शत प्रतिशत शुद्ध परिणाम देते हैं। Hybrid computer. Hybrid computer analogue एवं डिजिटल कंप्यूटर की मिश्रित टेक्नोलॉजी से बना है। इसी कारण इनमें दोनों ही तरह के कंप्यूटरों की विशेषताएँ पाई जाती हैं। इनका प्रयोग विशेष कार्यों के लिए किया जाता है। हाइब्रिड कंप्यूटर का प्रयोग ऐसे कार्यों के लिए होता है जहाँ पर भौतिक परिणामों जैसे तापमान, रक्तचाप आदि समय को मापकर उनके आंकड़े इकट्ठे किए जाते हैं या फिर इन आंकड़ों को डिजिटल संकेतों में परिवर्तित करके उन पर विभिन्न गणनाएँ की जाती हैं। हाइब्रिड कंप्यूटर का प्रयोग मौसम विज्ञान, स्वास्थ्य विज्ञान, भूगर्भ विज्ञान आदि क्षेत्रों में किया जाता है। सेकंड क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर अभी ये जो हमने कंप्यूटरों का वर्गीकरण पढ़ा है, ये कंप्यूटर उपयोग के आधार पर वर्गीकृत किए गए हैं। अब अगला जो वर्गीकरण है, वह कंप्यूटरों के आकार, गति एवं प्रोसेसिंग के आधार पर इन्हें बांटा गया है, उसके बारे में पढ़ते हैं। कंप्यूटर के आकार, गति एवं प्रोसेसिंग क्षमता के आधार पर इनको चार भागों में बांटा गया है या चार वर्गों में बांटा गया है, जो निम्नलिखित हैं। पहला है माइक्रो कंप्यूटर, दूसरा है मिनी कंप्यूटर, तीसरा है मिनी मेनफ्रेम कंप्यूटर और चौथा है सुपर कंप्यूटर। बात करते हैं माइक्रो कंप्यूटर की। वजन में हल्के और आकार में छोटे कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर कहलाते हैं। ये कंप्यूटर प्रयोग करने में बहुत सरल होते हैं। ये सबसे अधिक लोकप्रिय, सफल एवं प्रचलित कंप्यूटर हैं। इनका निर्माण सामान्य प्रयोगकर्ता की आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर किया गया है। इन कंप्यूटरों में प्रोसेसर सिलिकॉन धातु की चिप से बना होता है। प्रोसेसर के अत्यंत सूक्ष्म आकार के कारण ही इसे माइक्रो प्रोसेसर कहा जाता है, जिसका अर्थ है सूक्ष्म। माइक्रो प्रोसेसर वाले कंप्यूटरों को माइक्रो कंप्यूटर कहते हैं। इन कंप्यूटरों का प्रयोग घरों, शैक्षणिक संस्थानों, दफ्तरों, कार्यालयों आदि जगह पर किया जाता है। माइक्रो कंप्यूटर को दो ही भागों में विभाजित किया गया है। पहला है डेस्कटॉप कंप्यूटर और दूसरा है पोर्टेबल कंप्यूटर। जिन कंप्यूटरों को मेज या डेस्क पर रखकर चलाया जाता है, वह कंप्यूटर डेस्कटॉप कंप्यूटर कहलाते हैं। पर्सनल कंप्यूटर एक डेस्कटॉप कंप्यूटर है, जिसे संक्षिप्त में पीसी भी कहते हैं। पर्सनल कंप्यूटर की कार्यक्षमता, गति, डाटा भंडारण क्षमता एवं इनपुट आउटपुट डिवाइस अन्य डेस्कटॉप कंप्यूटरों से अधिक होती हैं। अगला है पोर्टेबल कंप्यूटर। पोर्टेबल कंप्यूटर प्रयोगकर्ता द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से ले जाया जा सकता है। ये कंप्यूटर बैटरी से चलते हैं। इन कंप्यूटरों का मूल्य पर्सनल कंप्यूटर से काफ़ी अधिक होता है। पोर्टेबल कंप्यूटर में laptop, notebook, pocket PC, digital diary आदि प्रकार के कंप्यूटर आते हैं। दूसरा है मिनी कंप्यूटर। मिनी कंप्यूटर की प्रोसेसिंग गति, डाटा स्टोरेज क्षमता माइक्रो कंप्यूटर से काफ़ी अधिक होती है। इसी कारण इन कंप्यूटरों का मूल्य भी माइक्रो कंप्यूटर से अधिक होता है। इनका प्रयोग बैंकों, रेलवे आरक्षण केंद्र, स्टॉक एक्सचेंज आदि स्थानों पर होता है, जहां अनेक प्रयोगकर्ता एक ही डाटाबेस पर कार्य करते हैं। मिनी कंप्यूटर एक शक्तिशाली मल्टी यूज़र सिस्टम है। इस पर एक ही समय में अनेक प्रयोगकर्ता कार्य कर सकते हैं।
मिनी कंप्यूटर के उदाहरण हैं pop second, magnum, wax seventy five hundred आदि। इसका निर्माण D E C, H P, D B M आदि कंपनी द्वारा किया जाता है। तीसरा है main frame computer. Main frame computer mini computer से अधिक शक्तिशाली प्रोसेसिंग स्पीड एवं स्टोरेज कैपेसिटी वाले होते हैं। मेन फ्रेम कंप्यूटर एक साथ हजारों प्रयोगकर्ताओं को सेवाएँ प्रदान कर सकता है। इसकी अत्यधिक भंडारण क्षमता के कारण इनका प्रयोग बड़े-बड़े व्यापारिक संस्थाओं में एवं बहुत अधिक मात्रा में डाटा भंडारण के लिए किया जाता है। इस प्रकार के कंप्यूटरों में एक से अधिक प्रोसेसर होते हैं जो इसे तेज गति प्रदान करते हैं। ये मल्टी प्रोसेसर सिस्टम कहलाते हैं। ये कंप्यूटर अत्यधिक विश्वसनीय होते हैं। इन कंप्यूटरों में एक बार में एक से अधिक व्यक्ति कार्य कर सकते हैं। अधिकतम सौ व्यक्ति तक इस कंप्यूटर में कार्य कर सकते हैं। प्रमुख मेन फ्रेम कंप्यूटरों में C D C sixty six hundred, I B M three zero nine zero, D B M four three eight one आदि हैं। अगला है सुपर कंप्यूटर। सुपर कंप्यूटर अन्य सभी प्रकार के कंप्यूटरों से अत्यधिक शक्तिशाली होते हैं। ये आकार में बड़े एवं जटिल गणना वाले होते हैं। इनमें एक सेकंड में अरबों गणनाएँ करने की क्षमता होती है। इनका मूल्य भी अत्यधिक अर्थात कई करोड़ में होता है। इनका प्रयोग परमाणु विज्ञान, भूगर्भ विज्ञान, अंतरिक्ष विज्ञान एवं सैन्य क्षेत्रों में किया जाता है। कुछ महत्वपूर्ण सुपर कंप्यूटरों के उदाहरण हैं Cray first, C D C twenty, Param, Param दस हज़ार, अनुराग आदि। परम एवं अनुराग सुपर कंप्यूटर का निर्माण भारत में ही किया गया है। अगला टॉपिक है कंप्यूटर के प्रयोग, यूजेस ऑफ कंप्यूटर। कंप्यूटर एक बहुत उपयोगी उपकरण है जो कई प्रकार से मनुष्यों की मदद करता है। इसकी अपनी स्मृति होती है जिससे यह बड़ी-बड़ी संख्याएँ एवं बड़ी से बड़ी पुस्तकें भी स्टोर करके रख सकता है। इसकी कार्य करने की गति तीव्र होती है। यह बिना थके बहुत अधिक समय तक कार्य कर सकता है। इन्हीं सब विशेषताओं के कारण कंप्यूटर विभिन्न क्षेत्रों में समान कुशलता के साथ सफलतापूर्वक प्रयोग में लाया जा रहा है। कंप्यूटर की विशेषताओं में सबसे पहली विशेषता है डीटीपी, डेस्कटॉप पब्लिशिंग। आजकल सभी प्रकार की पत्रिकाएँ, समाचार पत्र, पुस्तकें, कॉमिक्स इत्यादि को कंप्यूटर की सहायता से डिज़ाइन किया जाता है एवं इनको प्रिंट भी किया जाता है। यहाँ तक कि यह पुस्तक जो आप पढ़ रहे हैं कंप्यूटर की सहायता से ही बनाई और छापी गई है। दूसरी विशेषता है बैंकों में कंप्यूटर। कंप्यूटर आज के आधुनिक बैंकों की आवश्यकता बन चुका है। रिकॉर्ड ठीक करने, रुपए जमा करने या निकालने के बाद पासबुक में रुपए चढ़ाने, एंट्री करने के लिए ATM, automatic teller machine से भी कंप्यूटर में द्वारा पैसे निकाले जा सकते हैं। व्यापार में कंप्यूटर। व्यापार में बहुत से रिकॉर्ड, आंकड़े एवं सूचनाएँ रखनी होती हैं। यदि इन सूचनाओं को कागज़ पर लिख कर रखा जाए तो बहुत से स्थान की आवश्यकता पड़ेगी, परंतु एक समय में हम इतने रिकॉर्ड संग्रहित कर सकते हैं जो कि कई कमरों में आ जाएँगे। इसके अतिरिक्त कागज़ों में रखे गए रिकॉर्ड को ढूँढने में भी प्रयास करना पड़ सकता है, परंतु इस विषय में कंप्यूटर विश्वसनीय सहायक के समान है। ये बहुत ही जल्दी हमें आवश्यक इच्छित रिकॉर्ड्स ढूंढ कर प्रदान करता है। मौसम की भविष्यवाणी फॉर वेदर फोरकास्टिंग। कंप्यूटर की सहायता से हम मौसम की भविष्यवाणी भी कर सकते हैं। इस कार्य में कंप्यूटर की तीव्र गति से गणना करने की क्षमता का प्रयोग होता है। मौसम की भविष्यवाणी करने के लिए हम निम्न सिद्धांत का प्रयोग करते हैं। इसके लिए उस स्थान के कुछ दिन पीछे का तापमान, नमी, आर्द्रता, वर्षा आदि सूचनाएँ कंप्यूटर में डाली जाती हैं तथा इसके पश्चात कंप्यूटर पिछले सौ अथवा दो सौ वर्ष के रिकॉर्ड से उन सूचनाओं को मिलाता है। इस आधार पर कि जब ऐसा मौसम किस दिन हो रहा था तो अगले दिन कैसा मौसम था। इस कार्य को कंप्यूटर द्वारा करना काफ़ी सरल है, परंतु कई व्यक्ति पूरे दिन में भी इस कार्य को सफलतापूर्वक नहीं कर सकते हैं। अगला है शिक्षा के क्षेत्र में कंप्यूटर इन एजुकेशन। कंप्यूटर की सहायता से किसी भी नई चीज़ को सफलतापूर्वक सीख सकते हैं। इसमें ध्वनि एवं चित्रों के तालमेल भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। कई प्रोग्राम इस तरह से बनाए जाते हैं जिनमें अध्यापक की सहायता की आवश्यकता नहीं होती। इनमें अनेक प्रकार के प्रश्नोत्तर भी होते हैं जिनसे विषय की गहराइयों को आसानी से समझा जा सकता है। ऊपर दिए गए उदाहरण के लिए कुछ विशेष प्रकार के सामान्य रूप से होने वाले प्रयोगों के ही हैं। इसके अतिरिक्त अन्य क्षेत्रों में भी कंप्यूटर का प्रयोग हो रहा है, जैसे ज्योतिष विज्ञान, शल्य चिकित्सा इत्यादि। अगला है मनोरंजन के क्षेत्र में इन मीडिया एंड एंटरटेनमेंट। जब आप काम से थक चुके हों तब मनोरंजन के प्रोग्रामों जैसे गेम्स, संगीत आदि से अपना दिल बहला सकते हैं। इसके अतिरिक्त कंप्यूटरों पर फ़िल्में भी देख सकते हैं। एक नज़र में बिंदुओं पर प्रकाश डालते हैं। कंप्यूटर एक उपयोगी एवं तीव्र मशीन है। यह पूर्ण शुद्धता से परिणाम देती है। कंप्यूटर में अपना मस्तिष्क व भावनाएँ नहीं होती। कंप्यूटर को पाँच पीढ़ियों में वर्गीकृत किया गया है। डिजिटल कंप्यूटर में आंकड़ों को डिजिटल संकेतों में परिवर्तित करके विश्लेषित किया जाता है। माइक्रो कंप्यूटर में माइक्रो प्रोसेसर सिलिकॉन धातु से बनी हुई एक चिप होती है। माइक्रो प्रोसेसर के प्रयोग होने के कारण इसका नाम माइक्रो कंप्यूटर रखा गया है। पाठ एक समाप्त हुआ। मिलते हैं अगले अध्याय में। Thank you.